नमस्कार श्वागत है आप सभी का बोकारो हेडलाइन्स में प्रस्तुत है बोकारो और देश दुनिया में हुए आज दिन भर की हल चल कुछ ही मिन्टों में बोकारो के प्राइवेट अस्कूलों के अभिवावों को ने बोकारो उपायुक्त से लगाई गुहार पीस माफी को लेकर किया प्रदर्शंद बोकारो विदायक विरंची नाराया ने जारखन के सिक्षा मंत्री से की बात मंत्री जगरनात महतों ने बताया की अस्कूल पीस को लेकर नौजून को होने वाले बैठक में लिया जायेगा बड़ा फैसला बिस्टू परियावरन दिवस पर बोकारो उपायुक्त ने बताया की लगबख साढ़े तीन सो एकर की जमीन पर बोकारो जीले में चल रहा है व्रिक्षा रोपन का कार रे मदुरई तमिलनाडू से स्पेसल ट्रेंड पर चड़कर बोकारो पहुंचे 867 मजदूर जिन में 51 बोकारो के रहने वाले बोकारो प्रसासन के द्वारा चालू है ऑनलाइन क्लासेज पहुंच रहा है सैक्रो छात्रों को फाइदा अभी तक जारखंड में कोरोना के कुल 876 मामले जिन में 390 लोग हो चुके हैं ठीक और 7 लोगों की हुई है मौत आज लगेगा साल का दूसरा चंद्रग्रहन रात्री सावा 11 बजे सुरू होगा चंद्रग्रहन उप चंद्रग्रहन होने के कारण कोई विशेश प्रभाव नहीं